तो झारखंड पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष अजीत कुमार ने दावा किया है कि रामगढ़ उपचुनाव में झारखंड पार्टी अंडर करंट चल रही है। उन्होंने कहा कि रामगढ़ उपचुनाव में एनडीए और यूपीए के बीच नहीं, बल्कि त्रिकोणीय मुकाबला होगा। झारखंड पार्टी सरप्राइजिंग एलिमेंट साबित होगी। अजीत कुमार ने कहा कि इमोशनल कार्ड वाली सियासत नहीं चलेगी। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री बच्चे को गोद में लेकर कानून का उल्लंघन कर रहे, जानबूझकर ममता देवी के बेल को लेकर सरकार आगे नहीं बढ़ रही है। एक दुधमुहे बच्चे को उसकी मां से दूर रखा जा रहा है। वोट बैंक की खातिर बच्चे का इस्तेमाल हो रहा है। अजीत कुमार ने कहा कि रामगढ़ में पति पत्नी वाली राजनीति नहीं चलेगी। अजीत कुमार से बात की हमारे सहयोगी राकेश कुमार ने।
में भले ही सीधा मुकाबला एनडीए बनाम यूपीए का हो, लेकिन अंडर करंट वहाँ झारखंड पार्टी भी महसूस की जा रही है। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए झारखंड पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष अजीत कुमार हैं। आ, सर, अब तो उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है रामगढ़ उपचुनाव को लेकर। क्या आ, समीकरण आप लोग को नजर आ रहा है रामगढ़ में? क्या त्रिकोणीय फाइट की तरफ आप देख पा रहे हैं रामगढ़ को? आप कैसे देख रहे हैं रामगढ़ के चुनाव को फिलहाल आप लोग?
देखिए, भले मीडिया में जो भी परसेप्शन दिखाया जा रहा हो कि मुकाबला किसी के किसी के साथ है, लेकिन स्पष्ट तौर पे जो मुझे दिखाई दे रहा है कि चुनाव जो है वो झारखंड पार्टी के पक्ष में है, संतोष कुमार महतो के पक्ष में है। आपने जैसा कहा कि अंडर करंट बहुत ज़बरदस्त है वहाँ पे, और हमारे पार्टी के उम्मीदवार को लोग सर्वाधिक सबसे ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। वहाँ के गांव में मैं गया हूँ, वहाँ के बाज़ारों में मैंने जो है वो भ्रमण किया है, तो मैंने स्पष्ट तौर पे देखा है कि काफ़ी समर्थन मिल रहा है झारखंड पार्टी के उम्मीदवार को, संतोष कुमार महतो को।
चूँकि आप भी लगातार वहाँ कैंप कर रहे हैं, आपके पार्टी के लोग भी वहाँ कैंप कर रहे हैं, दूसरी पार्टियों जैसे बहुजन समाजवादी पार्टी, इनका भी आपको समर्थन मिल रहा है, तो क्या उनके नेता भी कैंपेन में आप लोग के वहाँ साथ हैं दूसरी पार्टियों के?
देखिए, बहुजन समाज पार्ट, समाजवादी पार्टी या आ, मुस्लिम लीग, अन्य पार्टियों का भी समर्थन हमें मिला है और उनके नेता भी हमारे पार्टी की ओर से हमारे पार्टी के कैंडिडेट के लिए भ्रमण कर रहे हैं और अपने लोगों से बातचीत कर रहे हैं, तो काफ़ी चीज़ें सकारात्मक हुई हैं। जहाँ तक अन्य पार्टियों का सवाल है, मैं स्पष्ट तौर पे आपको कहना चाहता हूँ कि कांग्रेस के जो उम्मीदवार हैं उनकी रणनीति ये है कि राज्य का मुख्यमंत्री जो है वो बच्चे को लेकर के स्टेज पे चला जाता है, जो कि कानूनन गलत है। इलेक्शन कमीशन के गाइडलाइंस के मुताबिक भी ये कार्रवाई का मामला बनता है। तो बच्चे को लेकर के एक सहानुभूति लेने की कोशिश की जा रही है, जो कि सरासर गलत है। एक छोटा सा बच्चा जो माँ के साथ रहना चाहिए था, माँ के जमानत के लिए प्रयास नहीं कर रहे हैं ये लोग। माँ को जेल में रख करके, बच्चे को बाहर रख करके, जो कि बच्चे को माँ के साथ रखने की व्यवस्था की जा सकती थी, लेकिन जबरदस्ती बच्चे को स्टेज पे ला करके और बच्चे के नाम पे वोट मांगा जा रहा है, तो ये गलत भी है और वहाँ की जनता जो है रामगढ़ की वो बखूबी समझ रही है कि ये गलत है। दूसरी बात, पति पत्नीवाद की बात लोग कर रहे हैं। वे कह रहे हैं कि क्या रामगढ़ में कोई और अच्छा कैंडिडेट कांग्रेस को या आजसू को नहीं मिला? क्या उसी परिवार की पत्नियां या पति सबसे योग्य है रामगढ़ में? और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी पार्टी का जो कैंडिडेट है, झारखंड पार्टी का संतोष कुमार महतो, वो स्वयं लोगों के बीच जा रहा है और लोगों से मिल रहा है, लोगों से बातचीत कर रहा है, अपनी बातें रख रहा है। जबकि दूसरी पार्टियों के कैंडिडेट्स के लिए बड़े-बड़े नेता या राज्य सरकार के मंत्री, पार्टियों के बड़े-बड़े नेता, मुख्यमंत्री जी स्वयं जाके चुनाव प्रचार कर रहे हैं, तो ये हवा बनाने की कोशिश की जा रही है। मैं तो समझता हूं कि झारखंड पार्टी का उम्मीदवार संतोष कुमार महतो वहां विजयी होने वाला है। और जो कहते हैं ना कि ईवीएम से जिन्न निकलेगा, इस बार सचमुच रामगढ़ के ईवीएम से जिन्न निकलेगा और झारखंड पार्टी एक ऐसा इतिहास रचने जा रही है, हमारा कैंडिडेट एक ऐसा इतिहास रचने जा रहा है जो पूरे राज्य की जनता देखेगी।
मैं वहीं पर आ रहा था, चूँकि बातचीत में आपने पहले कह दिया कि एक तरफ जो है इमोशनल कार्ड वाली सियासत वहाँ हो रही है और दूसरी तरफ डेवलपमेंट की बात आजसू की तरफ से कहा जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि जब चंद्र प्रकाश चौधरी वहाँ से रामगढ़ को रिप्रेजेंट कर रहे थे, तीन साल लगातार तीन बार वो तीन टर्म के वो विधायक रहे हैं, तो कई काम हुए हैं, लेकिन आप कह रहे हैं कि इमोशनल कार्ड वाली सियासत रामगढ़ में इस बार नहीं चलेगी।
देखिए, आजसू से जो विधायक रहे रामगढ़ से, वो पेयजल मंत्री भी रहे लगभग 10 वर्ष के लिए, और रामगढ़ की जनता और रामगढ़ शहर की जनता पेयजल के लिए ही त्राही त्राही कर रही है। कई एक जगहों पे मैं जब भ्रमण कर रहा था तो मुझे भी रोक करके महिलाएं बोल रही थी कि यहाँ पे कम से कम पानी की व्यवस्था कराई जानी चाहिए, और वो लोग मुझसे भी कह रहे थे कि आप कुछ करिए। आमतौर पे चुनाव के समय में ही ये नेता लोग जो है बड़े-बड़े जाते हैं। हमारा कैंडिडेट पहले से काम करता रहा है उस क्षेत्र में और उस क्षेत्र का युवा है, वहाँ पे उसने ग्रामीणों के लिए, वहाँ के लोगों के लिए लड़ाइयाँ लड़ी हैं। विगत 2016 से वो वहाँ पे काम करता रहा है, तो अपने काम के एवज में वो लोगों के बीच में गया है, लोगों के बीच में जाकर अपनी बात रख रहा है। और अन्य पार्टियों के जो प्रत्याशी हैं उनको बोलना भी नहीं आता है, मैं समझता हूँ वो स्वयं लोगों के बीच भी जाने की हिम्मत नहीं रखते हैं। तो काम क्या हुआ है राज्य की जनता भी समझ रही है और विगत साढ़े तीन वर्षों में जिस प्रकार से भ्रष्टाचार हुआ है और आजसू के विधायक तत्कालीन ने जो काम किया है रामगढ़ में, वो सभी जानते हैं। ये मीडिया में कैसी भी खबर फैलाई जा रही है, लेकिन मैं वहाँ की ग्राउंड रिपोर्ट आपको शेयर करता हूँ कि वहाँ के लोग त्रस्त हैं और वहाँ के लोग बेसिक अमेनिटीज़ के लिए भी रोते हैं।
लेकिन अजीत जी, जो ट्रैक रिकॉर्ड है सरकार का, सरकार के तीन साल में ये पांचवा उपचुनाव होने जा रहा है और चार उपचुनाव यूपीए के पक्ष में रहा है, तो ट्रैक रिकॉर्ड तो शानदार है, लेकिन आप कह रहे हैं कि झारखंड पार्टी इस बार रामगढ़ में सरप्राइजिंग एलिमेंट हो सकता है।
देखिए, पहले जो चुनाव हुआ करता था वो इनकी फाइट नो चॉइस है, नो चॉइस के बीच में थी। लोगों के पास कोई चॉइस नहीं था, कोई ऑप्शंस नहीं थे। आइदर ऑफ द पार्टीज को लोग वोट दिया ही करते थे। मैंने स्पष्ट तौर पे बराबर कहा है कि मुसलमानों को, राज्य के अल्पसंख्यक वर्ग के लोगों को, आई I mean mean, कांग्रेस की पार्टियां, कांग्रेस जैसी पार्टी ऑलवेज यूज करती रही है, उनको वोट बैंक समझती रही है। तो जब भाजपा और कांग्रेस या भाजपा या झामुमो के बीच में चुनाव होता है तो ये लोग, एक पक्ष के लोग मुस्लिम वोट को लेकर के आश्वस्त रहते हैं, दूसरे पक्ष के लोग नॉन मुस्लिम वोट्स को लेकर के आश्वस्त रहते हैं। ये पहली बार होने जा रहा है और राज्य में 2024 के चुनाव में भी ऐसा ही होगा, जब लोगों के पास एक अच्छा स्पष्ट विकल्प होगा। झारखंड पार्टी ने यही तय किया है कि यहाँ के अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक वर्ग के लोगों को उचित प्रतिनिधित्व दिया जाए, यहाँ की महिलाओं को उचित प्रतिनिधित्व दिया जाए, यहाँ के बुद्धिजीवी वर्ग के युवाओं को काफ़ी मात्रा में प्रतिनिधित्व देने की बात हम लोग कर रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ के पिछड़े वर्ग के लोगों को प्रतिनिधित्व देने की बात हो रही है। तो हम लोग जैसे योग्य लोगों को लेकर के लोगों के बीच में आएंगे तो एक अच्छा विकल्प देख करके लोग स्पष्ट तौर पे हमारी पार्टी के साथ चल पड़े हैं और चल पड़ेंगे।
अजीत जी, आखिरी सवाल चलते चलते ले लेते हैं आपसे। ये कहा जा रहा कि मुख्यमंत्री का चूंकि ये दूसरा आज कार्यक्रम हुआ है और ये भी कहा जा रहा है कि चीज़ें जो हैं वो आखिरी दौर में शायद बदल सकती हैं। मुख्यमंत्री के लगातार कार्यक्रमों से जो माहौल है वहाँ का वो शायद टर्न अप हो सकता है। आपको भी ऐसा लगता है या लगता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ने जा रहा है?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी के जितने ट्वीट आते हैं उसका जवाब क्या आता है शायद माननीय मुख्यमंत्री जी नहीं देखते हैं या उनके पार्टी के लोग नहीं देखते हैं। जिस तरह की प्रतिक्रिया लोगों के मन में है, यहाँ कोई नियोजन नीति नहीं बन सकी, 1932 1932 करके इन्होंने तीन साल साढ़े तीन साल बर्बाद किए। अब पुनः 2016 की नीति लाने की बात करते हैं। ऐसे में युवाओं का उम्र बर्बाद हुआ है, उनकी नियोजन की जो योजना थी या जो सपने वो देखते थे वो बर्बाद हुआ है। तो सारा युवा वर्ग जो है वो त्रस्त है, व्यथित है। और जिस तरह की कार्रवाइयाँ राज्य में ईडी के द्वारा हुई हैं लगातार, आप समझ लीजिए कि छोटे-छोटे मामले में भी, छोटे-छोटे मध्यम स्तर के अधिकारी के मामले में भी भ्रष्टाचार का इतना बड़ा-बड़ा मामला आ रहा है। तो आप समझ लीजिए कि क्या राज्य की जनता अंधी है या बेवकूफ़ है जो नहीं समझ पा रही है कि विगत साढ़े तीन वर्षों में हुआ क्या है। तो मुख्यमंत्री जी के जाने आने से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। रादर बच्चे को गोद में लेकर के जो उनका कैंडिडेट घूम रहा है वो उसके विरुद्ध।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें BELL ICON. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।